हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने YouTube channel mindwave classes में। इस वीडियो में ssc gd में पूछे गए संपूर्ण मुहावरे एवं लोकोक्तियां देखने वाले हैं। तो आप लोग इसके पहले एक पीडीएफ फाइल भी मैं आप लोगों को उपलब्ध करवा दूंगा Telegram channel पर, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो आप लोग Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए, आपको पीडीएफ फाइल वहां पर मिल जाएगी और उसमें टोटल सेलेक्टेड मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ देखने को मिलेंगे जो कि परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरी पीडीएफ फाइल है, इसमें आपको 500 से ज़्यादा मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ देखने को मिलेंगे जो कि परीक्षा में पूछे जा चुके हैं और यहीं से आपको टोटल एग्जाम में देखने को मिलेगा। आप ये वीडियो आप एक दो से तीन बार देख लेंगे तो आपको सभी मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ कंप्लीट हो जाएंगी जो एग्जाम में पूछी जाती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये पूरी पीडीएफ फाइल आपको Telegram channel पर मिल जाएगा। Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप वहाँ से Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर 500 से अधिक संपूर्ण मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ cover किए गए हैं इस पीडीएफ में, जो कि बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं और यहीं से क्वेश्चंस पूछा जाता है मुहावरे एवं लोकोक्तियों से रिलेटेड। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप ये 509 टोटल, ये देखिए लास्ट। तो ये पूरी पीडीएफ फाइल आपको Telegram channel पर मिल जाएगी। अब यहाँ पर देखेंगे जो ssc gd exam में पूछे गए थे मुहावरे एवं लोकोक्तियों से रिलेटेड क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर देखिए टिप्पस भिड़ाना, टिप्पस भिड़ाना मुहावरे का अर्थ होगा। आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सिफारिश करना, करवाना। टिप्पस भिड़ाना का अर्थ होता है सिफारिश करवाना। आपको केवल वीडियो देख लेना है दो से तीन बार, तो ये आपको याद हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिएगा, सेकंड नंबर क्वेश्चन है, वाक्य में रेखांकित अंश के लिए उचित मुहावरा दिए गए विकल्पों में से चुनिए। अब देखिए ये वाक्य है तुम किस काम के हो, तो यहाँ पर देखिए आपको इस अंडरलाइन में जो शब्द दिया गया है इसका आपको मुहावरा ऑप्शन से सर्च करना है। तो यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, किस मर्ज की दवा, यहाँ पर इसकी जगह पर आ जाएगा तुम किस मर्ज की दवा हो। यहाँ पर देखिए किस काम के का अर्थ होगा किस मर्ज की दवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, हिमालय की चोटियां तो खाली स्थान करती हैं, वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति उचित मुहावरे द्वारा कीजिए। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन से आपको सर्च करना है कि खाली स्थान पर कौन सा मुहावरा फिल होगा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है, आसमान से बातें करती हैं। यहाँ पर देखिए हिमालय की चोटियाँ तो आसमान से बातें करती हैं, ये मुहावरा यहाँ पर खाली स्थान में फिल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लेन देन, देखिए यहाँ पर लेने के देने पड़ना मुहावरे का उचित अर्थ है। यहाँ पर देख सकते हैं कि चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं।
ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है, लाभ के बदले हानि। लेने के देने पड़ना का अर्थ होता है लाभ के बदले हानि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित मुहावरे के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द है जी अच्छा होना। तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, तबीयत ठीक होना। इस मुहावरे का अर्थ होगा तबीयत ठीक होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मुहावरों और उनके अर्थ का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? देखिए इसमें तीन गलत हैं, एक ही युग्म सही होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, त्रिशंकु होना का अर्थ होता है अधर में लटकते रहना, ये सही है, बाकी सभी गलत है। देखिए फर्स्ट गलत है, दिनों का फेर होना का अर्थ देखिए दिन भर भटकते रहना, ये नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए ये भी गलत है, दाल का गलना, दाल न गलना पूरा बस चलना, ये भी गलत है। और चौथा भी गलत होगा, दो दिन का मेहमान लंबे समय तक जीना, ये ये युग्म सुमेलित नहीं है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित मुहावरे के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द है टका सा जवाब देना। देखिए मुहावरा है टका सा जवाब देना, इसका अर्थ क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, साफ इनकार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित मुहावरे के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द है बहती गंगा में हाथ धोना। इस मुहावरे का अर्थ आपको ऑप्शन से सर्च करना है। तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा, अवसर का फायदा उठाना। बहती गंगा में हाथ धोने का अर्थ होता है अवसर का फायदा उठाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नाइन है, दांतों तले उंगली दबाना मुहावरे का उचित अर्थ है। दांतों तले उंगली दबाना, देखिए ऑप्शन से सर्च करेंगे, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, चकित होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित मुहावरे का उचित अर्थ विकल्पों से चुनिए। मुट्ठी गर्म करना, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, घूस देना। आप लोग करेक्ट ऑप्शन सर्च करते जाएंगे। इलेवन नंबर देखिए, निम्नलिखित मुहावरे का उचित अर्थ विकल्पों में से चुनिए। नाक रगड़ना, देखिए मुहावरा है तो आपको देखिए चार विकल्प इसके लिए दिए गए हैं। इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, दीनतापूर्वक प्रार्थना करना। सी ऑप्शन करेक्ट है। नाक रगड़ना का अर्थ होता है दीनतापूर्वक प्रार्थना करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित मुहावरे के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द बताएं। गूलर का फूल होना, इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, दुर्लभ होना। गूलर का फूल होना का अर्थ होता है दुर्लभ होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, घर में गंगा बहाना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, घर में सभी सुविधाएं होना। घर में गंगा बहाना मुहावरे का अर्थ है घर में सभी सुविधाएं होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, वाक्य में रेखांकित अंश के लिए उचित मुहावरा दिए गए विकल्पों में से चुनिए। अब देखिए यहाँ पर वह कहीं का नहीं रहा, इसका अर्थ क्या होगा? वह कहीं का नहीं रहा मुहावरा है, तो आपको विकल्प से चुनना है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, घर का ना घाट का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित अर्थ को समझाने वाले मुहावरे का चयन विकल्पों में से कीजिए। इज्जत उतारना, इस मुहावरे का अर्थ आपको विकल्प से चयन करना है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, मिट्टी पलीद करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित मुहावरे के उचित अर्थ का चयन कीजिए। अपना किया पाना, इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, कर्म का फल भोगना। अपना किया पाना मुहावरे का अर्थ है कर्म का फल भोगना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित मुहावरे के लिए उचित अर्थ का चयन कीजिए। चेहरे पर हवाइयां उड़ना, तो इसका करेक्ट ऑप्शन है सी, घबराना। चेहरे पर हवाइयां उड़ना मुहावरे का अर्थ होगा घबराना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एटीन है, मुहावरों और उनके अर्थ का निम्न में से कौन सा युग्म सही है? देखिए तीन गलत है यहाँ पर, एक ही सही होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, बालू से तेल निकालना। इस मुहावरे का अर्थ होता है असंभव को संभव करना। बाकी ये सभी गलत हैं, तीन ऑप्शन जो दिए गए हैं। देखिए रंग बदलना, अपरिवर्तनशील होना, ये नहीं होगा इसका। मल मैला करना, अत्यधिक प्रसन्न होना, ये भी गलत है। माथा टनकना, खुशामद करना, ये तीनों गलत है। ऑप्शन नंबर ए युग्म सुमेलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आंखों में धूल झोंकना मुहावरे का उचित अर्थ है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, धोखा देना। आंखों में धूल झोंकने का अर्थ होता है धोखा देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, घोड़े बेचकर सोना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, गहरी नींद सोना। घोड़े बेचकर सोना मुहावरे का अर्थ होता है गहरी नींद सोना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हुक्का पानी बंद करना मुहावरे का सही अर्थ है।
इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, जाति से बहिष्कृत करना। हुक्का पानी बंद करना का मुहावरे का अर्थ होता है जाति से बहिष्कृत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बाछे खिल जाना मुहावरे का सही अर्थ है। देखिए बाछे खिल जाना मुहावरे का सही अर्थ होगा प्रसन्न हो जाना। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नीचे दिए मुहावरे का सही अर्थ दिए गए विकल्पों से चुनिए। लगोटी में फाग खेलना, इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, दरिद्रता में आनंद लूटना। लगोटी में फाग खेलना मुहावरे का अर्थ है दरिद्रता में आनंद लूटना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सिर उठाना मुहावरे का उचित अर्थ है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, विरोध में खड़ा होना। सिर उठाना मुहावरे का अर्थ है विरोध में खड़ा होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित विकल्पों में से कान भरना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। देखिए कान भरना मुहावरे का अर्थ है बुराई करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित मुहावरे के उपयुक्त अर्थ का चयन विकल्पों में से कीजिए। धज्जियां उड़ाना, तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, नष्ट भ्रष्ट करना। धज्जियां उड़ाना मुहावरे का अर्थ है नष्ट भ्रष्ट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, देखिए बहुत खुश होना, अगला देखिए शब्द है, मुहावरा है बहुत खुश होना। इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा, ऑप्शन से सर्च करना है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, मूसलो ढोल बजाना। बहुत खुश होना, मूसलो ढोल बजाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आंखों में खाली स्थान माला घिर आना। उक्त मुहावरे में रिक्त स्थान की पूर्ति उचित शब्द के द्वारा कीजिए। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है, मेघ, ये शब्द यहाँ पर यूज होगा, आंखों में मेघ माला घिर आना। ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित वाक्य के रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त मुहावरा क्या होगा? राहुल अपनी मां की खाली स्थान है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, अंधे की लाठी। राहुल अपनी मां की अंधे की लाठी है, ये मुहावरा यहाँ पर रिक्त स्थान में प्रयुक्त होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न वाक्य में रेखांकित मुहावरे का उपयुक्त अर्थ दिए गए विकल्पों में से चुनिए। उसके शौक तो देखो देखो सींग कटाकर बछड़ों में मिल रहा है। अब यहाँ पर देखिए सींग कटाकर बछड़ों में मिल मिलना, इसका अर्थ क्या होगा इस मुहावरे का? तो इसका ऑप्शन नंबर बी होगा, बूढ़ा होकर बच्चों जैसे काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नीचे दिए मुहावरे का सही अर्थ विकल्पों में से चुनिए। शैतान की आंत, इस मुहावरे का अर्थ विकल्पों में से चयन करना है। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, लंबी बात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित मुहावरे के लिए उपयुक्त अर्थ क्या होगा? देखिए यहाँ मुहावरा है उल्टी गंगा बहाना। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, नियम के विरुद्ध काम करना। उल्टी गंगा बहाना का अर्थ होता है नियम के विरुद्ध काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, खाली स्थान भर पानी में डूब मरना। इसके लिए देखिए खाली स्थान में कौन सा शब्द उपयुक्त होगा, तो यहाँ पर देखिए चुल्लू भर पानी में डूब मरना। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, यहाँ खाली स्थान पर आएगा शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मुहावरे और उनके अर्थ का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म अशुद्ध है? अब देखिए यहाँ तीन शुद्ध होंगे, एक अशुद्ध है, तो वो अशुद्ध युग्म चयन करना है ऑप्शन से। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी अशुद्ध है, लकीर का फकीर, इसका अर्थ देखिए प्रगतिशील होना ये नहीं होगा, बाकी सभी सही है। सर खपाना, दिमाग लगाना, हाथ पैर मारना, प्रयत्न करना ये सही है। हाथ का मैल, तुच्छ वस्तु, ये सभी सही है। एक इसमें युग्म अशुद्ध है तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मुहावरे और उनके अर्थ का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? फिर वही आ गया इसमें, देखिए तीन सही होंगे, एक गलत है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, हाथ पीले करना। इसका अर्थ देखिए असंभव को संभव करना ये नहीं होगा, इसलिए ये, ये युग्म इसका गलत है। बाकी सही है सब। लोहा मानना मतलब श्रेष्ठता स्वीकार करना, सुरखाव के पर तो असाधारण विशेषता। नेक्स्ट देखिए हथियार डालना, आत्मसमर्पण करना, ये सभी सुमेलित हैं, ये युग्म गलत है ऑप्शन नंबर ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, फूंक से पहाड़ उड़ाना मुहावरे का सही अर्थ है, थर्टी सिक्स नंबर, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, असंभव कार्य करने की कोशिश करना। फूंक से पहाड़ उड़ाना का अर्थ होता है असंभव कार्य करने की कोशिश करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुसीबत में और मुसीबत आना किस मुहावरे का अर्थ है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, कंगाली में आटा गीला। इस मुहावरे का अर्थ होता है मुसीबत में और मुसीबत आना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ बुरी तरह पछताना है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, आठ आठ आंसू रोना। आठ आठ आंसू रोना, इसका अर्थ होता है बुरी तरह पछताना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ऊंची दुकान फीके पकवान मुहावरे का सही अर्थ है।
इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, नाम मात्र का बड़प्पन। ऊंची दुकान फीके पकवान, मुहावरे का सही अर्थ है नाम मात्र का बड़प्पन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित मुहावरे के उचित अर्थ का चयन कीजिए। चांद पर थूकना, मुहावरा है चांद पर थूकना, इसका सही अर्थ होगा ऑप्शन नंबर डी, सम्माननीय व्यक्ति का अनादर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित मुहावरे के उचित अर्थ का चयन कीजिए। टांग अड़ाना, तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, अड़चन डालना। टांग अड़ाना का अर्थ होगा अड़चन डालना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, मुहावरे का सही अर्थ क्या है? इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, स्वयं दोषी होते हुए भी निर्दोष को धमकाना। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, मुहावरे का अर्थ है स्वयं दोषी होते हुए भी निर्दोष को धमकाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अपने मुंह खाली स्थान बनना, इस मुहावरे को पूरा करें। तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, मियाँ मिट्ठू। यहाँ पर होगा अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी प्रयुक्त होगा खाली स्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आस्तीन का सांप मुहावरे का सही अर्थ होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, कपटी मित्र। आस्तीन का सांप मुहावरे का अर्थ है कपटी मित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित वाक्य के रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त मुहावरा क्या होगा? वह तो अपनी माँ की खाली स्थान है। अब देखिए यहाँ पर खाली स्थान में वाक्य भरना है ऑप्शन से, तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, आंखों का तारा। वह अपनी माँ की आंखों का तारा है, यहाँ पर ऑप्शन डी प्रयुक्त होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हमारे माता पिता का तो कहना ही यही है कि सबके साथ भला करो यदि। अब यहाँ पर देखिए रिक्त स्थान की पूर्ति उचित मुहावरे के द्वारा करना है। तो देखिए चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, आप भले तो जग भला। देखिए यहाँ पर खाली स्थान में आएगा आप भले तो जग भला। देखिए हमारे माता पिता को कहना तो यही है कि सबके साथ भला करो यदि, आप भला तो जग भला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित वाक्य के रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त मुहावरा क्या होगा? बुद्धिजीवी और पत्रकार खाली स्थान खाते हैं।
तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, अक्ल की रोटी। बुद्धिजीवी और पत्रकार अक्ल की रोटी खाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित मुहावरे का सही अर्थ क्या है? छक्के छुड़ाना। छक्के छुड़ाना मुहावरे का सही अर्थ ऑप्शन से चयन करना है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, हरा देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित मुहावरे के सही अर्थ का चयन विकल्पों में से कीजिए। अगस्त्य का समुद्र पान। अगस्त्य का समुद्र पान, इस मुहावरे का सही अर्थ है ऑप्शन नंबर बी, असंभव कार्य करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, खाली स्थान का अंतर होना, सही विकल्प का चयन कर इस मुहावरे को पूरा करें। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, आकाश पाताल। यहाँ पर ब्लैंक में फिल होगा, आकाश पाताल का अंतर होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या होगा? कागजी घोड़े दौड़ाना। कागजी घोड़े दौड़ाना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, बिना मतलब का काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित अर्थ वाले मुहावरे का चयन विकल्पों में से कीजिए। अब देखिए यहाँ पर किसी व्यक्ति का पुरानी परंपरा के साथ चलना, तो आपको विकल्प से चयन करना है कि ये किस मुहावरे का अर्थ है। तो लकीर का फकीर होना, ये बी नंबर करेक्ट होगा। लकीर का फकीर होना मुहावरे का अर्थ होता है किसी व्यक्ति का पुरानी परंपरा के साथ चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 53 है, निम्नलिखित मुहावरे का सही अर्थ विकल्पों में से चुनिए। छाती पर कोंदो डलना। देखिए छाती पर कोंदो डलना, इस मुहावरे का अर्थ विकल्प से चयन करना है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, प्रतिशोधात्मक कष्ट पहुंचाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित मुहावरे के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द क्या होगा? दांतों तले उंगली दबाना। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, आश्चर्य करना। दांतों तले उंगली दबाना मुहावरे का अर्थ है आश्चर्य करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित मुहावरे के सही अर्थ का चयन विकल्पों में से कीजिए। भूजी भाग न होना, मुहावरा है भूजी भाग न होना, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अत्यंत दरिद्र होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, छक्के छुड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, बुरी तरह हराना। छक्के छुड़ाना मुहावरे का अर्थ है बुरी तरह हराना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, खरा खेल फर्रुखाबादी। देखिए इसका सही अर्थ का चयन करना है इस मुहावरे का, खरा खेल फर्रुखाबादी। तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, सही काम।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित मुहावरे के सही अर्थ का चयन विकल्पों में से कीजिए। पैरों में मेहंदी लगाकर बैठना, मुहावरा है पैरों में मेहंदी लगाकर बैठना। इसका अर्थ होगा बी नंबर, आलस्य और लाचारी वश घर में पड़े रहना। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कान काटना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, चालाकी में आगे होना। कान काटना मुहावरे का अर्थ है चालाकी में आगे होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, खाली स्थान का जोड़ लगाना, इस मुहावरे को पूरा करें। इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, एड़ी चोटी। एड़ी चोटी का जोड़ लगाना, यह पूरा मुहावरा यहाँ पर फुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए अधूरे मुहावरे भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित विकल्पों में से घुन लगना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, क्षय होना। घुन लगना मुहावरे का अर्थ होता है क्षय होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उस विकल्प का चयन कीजिए जो निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। जूतियों में दाल बांटना। देखिए जूतियों में दाल बांटना मुहावरे का सही अर्थ ऑप्शन से चयन करना है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, आपस में लड़ाई झगड़ा हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, माथा ठनकना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, संशय होना। माथा ठनकना मुहावरे का अर्थ है संशय होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो मुहावरे का सही अर्थ है। पौ बारह होना, मुहावरा है आपके सामने पौ बारह होना। इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, खूब लाभ होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मुहावरे से सही युग्म का चयन करें। देखिए यहाँ पर तीन गलत होंगे, एक सही होगा, तो आपको करेक्ट वाला चयन करना है ऑप्शन से। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, आंखों में चर्बी छाना, घमंड से चूर होना, ये करेक्ट है। बाकी ये तीनों गलत हैं, ये ये युग्म सही नहीं है। जैसे देखिए आग लगना, धोखा देना, ये गलत है। आंख दिखाना, सुख होना, ये भी गलत है। आंख बिछाना, गुस्से में आना, ये तीनों गलत है। ये ए नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट दो देखिएगा, उस विकल्प का चयन करो जिसमें निम्न मुहावरे का अर्थ दिया गया है। देखिए यहाँ पर मुहावरा दिया है चुल्लुओं लहू पीना, आपको ऑप्शन से सर्च करना है, जिसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, बहुत कष्ट देना। चुल्लुओं लहू पीना का अर्थ होता है बहुत कष्ट देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, गीदड़ भभकी मुहावरे का अर्थ बताइए।
इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, झूठी धमकी। गीदड़ भपकी मुहावरे का अर्थ है झूठी धमकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उस विकल्प का चयन करो जिसमें निम्न मुहावरे का सही अर्थ है। मुट्ठी गर्म करना, मुहावरा है मुट्ठी गर्म करना। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, रिश्वत देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भाड़ झोंकना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, समय व्यर्थ खोना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो निम्न मुहावरे का सही अर्थ व्यक्त करे। रंग लाना, मुहावरा है रंग लाना। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, प्रभाव उत्पन्न करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाहिना हाथ होना मुहावरे का सही अर्थ है। देखिए ऑप्शन चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट होगा, बहुत सहायक होना। दाहिना हाथ होना मुहावरे का अर्थ है बहुत सहायक होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाथ पैर मारना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, प्रयत्न करना। हाथ पैर मारना मुहावरे का अर्थ है प्रयत्न करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उस मुहावरे का चयन कीजिए जो निम्न मुहावरे का सही अर्थ है। आफत सिर लेना, आफत सिर पर लेना मुहावरे का सही अर्थ, सॉरी किस मुहावरे का यह अर्थ होगा आफत सिर पर लेना। देखिए यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं आपके सामने। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, झगड़ा मोल लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अंधेरे में तीर चलाना मुहावरे का सही अर्थ है। अंधेरे में तीर चलाना, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, लक्ष्य विहीन प्रयास करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मीठी छुरी चलाना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, विश्वासघात करना। मीठी छुरी चलाना मुहावरे का अर्थ है विश्वासघात करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, गाल फुलाना मुहावरे का अर्थ है, सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, रूठना। गाल फुलाना मुहावरे का अर्थ है रूठना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस विकल्प में मुहावरा उसका अर्थ सुमेलित नहीं है? देखिए तीन विकल्प सुमेलित हैं, एक गलत है, आपको ऑप्शन सर्च करना है।
तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है, कलम कसाई, इसका अर्थ कलम को तोड़ने वाला, ये नहीं होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, बी करेक्ट है। बाकी कलम न रुकना, ये लिखते ही रहना, ये सही है। कलम दान देना, लिखने की नौकरी देना, ये भी सत्य है। कलम न उठा सकना, लिख न सकना, ये तीनों सुमेलित हैं, एक सुमेलित नहीं है तो option number B. Next question देखिएगा, पानी फेर देना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, बिगाड़ देना। पानी फेर देना मुहावरे का अर्थ है बिगाड़ देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो मुहावरे का अर्थ व्यक्त करे। चिराग तले अंधेरा मुहावरा है, इसका करेक्ट आंसर होगा पंडित के घर में मूर्खता का आचरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, फट पड़ना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, एकदम गुस्से में हो जाना। फट पड़ना मुहावरे का सही अर्थ है एकदम गुस्से में हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मुंह पकड़ना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, बोलने न देना। मुंह पकड़ना मुहावरे का अर्थ है बोलने न देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उस विकल्प का चयन कीजिए जो निम्न मुहावरे का सही अर्थ है। घर की मुर्गी दाल बराबर, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, घर की वस्तु को तुच्छ समझना। घर की मुर्गी दाल बराबर मुहावरे का अर्थ है घर की वस्तु को तुच्छ समझना। नेक्स्ट देखिएगा, चादर से बाहर पैर पसारना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, आय से अधिक व्यय करना। चादर से बाहर पैर पसारना मुहावरे का अर्थ है आय से अधिक व्यय करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उस विकल्प का चयन करें जो निम्न मुहावरे का सही अर्थ व्यक्त करता है। फूल झड़ना मुहावरा है फूल झड़ना, इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, प्रिय वचन बोलना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हथेली पर सरसों उगाना मुहावरे का सही अर्थ है। 85 नंबर क्वेश्चन है, हथेली पर सरसों उगाना मुहावरे का सही अर्थ है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, असंभव काम को संभव करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करें। देखिए यहाँ पर हाथ मलना मुहावरे का अर्थ है पछताना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ बताइए।
तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, तेज गति से चलना। हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ है तेज गति से चलना। नेक्स्ट देखेंगे 88 नंबर क्वेश्चन है, लगोटी में फाग खेलना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? लगोटी में फाग खेलना, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट है, दरिद्रता में आनंद लूटना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सिगुफा खिलाना, इस मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, विलक्षण घटना का घटित होना। विलक्षण घटना का घटित होना, सी गुफा खिलाना मुहावरे का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जो निम्न मुहावरे का सही अर्थ व्यक्त करता है। कान भरना, कान भरना मुहावरे का अर्थ है चुगली करना। देखिए ये क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, 2023 में भी पूछे गए हैं, 21 वाले क्वेश्चन, ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, गागर में सागर भरना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, थोड़े में बहुत कुछ कहना। गागर में सागर भरना मुहावरे का अर्थ है थोड़े में बहुत कुछ कहना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करो जो निम्न मुहावरे का सही अर्थ व्यक्त करता है। देखिए यहाँ पर भेड़ बना लेना मुहावरा है, भेड़ बनाने बना लेना। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, बस में कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हाथ पांव फूलना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, भय से घबराना। हाथ पांव फूलना मुहावरे का सही अर्थ है भय से घबराना। नेक्स्ट क्वेश्चन, डंके की चोट पर कहना मुहावरे का सही अर्थ है। तो यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, चार ऑप्शन आपके सामने है। खुलेआम कहना, डंके की चोट कहना मुहावरे का अर्थ है खुलेआम कहना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कांटों पर लौटना मुहावरे का सही अर्थ है। 95 नंबर क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, बेचैन होना। कांटों पर लौटना मुहावरे का अर्थ है बेचैन होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो, सॉरी बी नंबर करेक्ट है, भाग जाना। नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ है भाग जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत अधिक अभावग्रस्त होना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, दाने दाने को तरसना। बहुत अधिक अभावग्रस्त होना मुहावरे का अर्थ है दाने दाने को तरसना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरे का सही अर्थ है।
इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, एकाएक लाभ होना। अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरे का अर्थ है एकाएक लाभ होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हाथ मलते रह जाना मुहावरे का सही अर्थ है। 99 नंबर क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, पछताना। हाथ मलते रह जाना मुहावरे का अर्थ है पछताना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चोली दामन का साथ मुहावरे का सही अर्थ है। यहाँ पर मुहावरा है चोली दामन का साथ, इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, घनिष्ठ संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, टका सा जवाब देना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, साफ इंकार करना। टका सा जवाब देना मुहावरे का अर्थ है साफ इंकार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंह की खाना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, बुरी तरह हारना। मुंह की खाना मुहावरे का अर्थ होता है बुरी तरह हारना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कल पढ़ना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, चैन मिलना। कल पढ़ना मुहावरे का सही अर्थ है चैन मिलना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लाल पीला होना मुहावरे का सही अर्थ है। यहाँ पर देखिएगा, लाल पीला होना मुहावरे का सही अर्थ है बहुत गुस्सा होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, टूट पड़ना मुहावरे का सही अर्थ है। यहाँ पर देखिए टूट पड़ना, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, आक्रमण कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंखें फेर लेना मुहावरे का सही अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, प्रतिकूल होना। आंखें फेर लेना मुहावरे का अर्थ है प्रतिकूल होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ढाक के तीन पात मुहावरे का सही अर्थ का चयन करें। देखिए यहाँ पर ढाक के तीन पात मुहावरे का सही अर्थ होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, परिवर्तन न होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाल बजाना मुहावरे का अर्थ है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, बकवास करना। गाल बजाना मुहावरे का अर्थ है बकवास करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकाश पाताल एक करना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, कठिन परिश्रम करना। आकाश पाताल एक करना मुहावरे का अर्थ है कठिन परिश्रम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अटखेलियां सूझना मुहावरे का अर्थ है।
ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, दिल लगी करना। अटखेलनियाँ सूझना मुहावरे का अर्थ है दिल लगी करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, गूंगे का गुड़ मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट होगा, अवर्णनीय अनुभव। गूंगे का गुड़ मुहावरे का अर्थ है अवर्णनीय अनुभव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, गांठ बांधना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, अच्छी प्रकार याद रखना। गांठ बांधना मुहावरे का अर्थ है अच्छी प्रकार याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 113 नंबर क्वेश्चन, आंखों से गिरना मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, आदर भाव घट जाना। आंखों से गिरना मुहावरे का अर्थ है आदर भाव घटना, घट जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, लहू का घूंट पीकर रह जाना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, अपमान सहन कर लेना। लहू का घूंट पीकर रह जाना मुहावरे का अर्थ है अपमान सहन कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, गूलर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, दुर्लभ होना। गूलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ होगा दुर्लभ होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का सही अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, दूसरे की मन की बात जानना। उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का अर्थ है दूसरे के मन की बात जानना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मैदान मारना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, लड़ाई जीतना। मैदान मारना मुहावरे का अर्थ है लड़ाई जीतना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डकार जाना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, हड़प लेना। डकार जाना मुहावरे का अर्थ है हड़प लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चैन की बंसी बजाना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, मौज करना। चैन की बंसी बजाना मुहावरे का अर्थ है मौज करना। और इसके अतिरिक्त भी आपको सभी मुहावरे और लोकोक्तियों की special PDF file Telegram channel पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए।